बरेली में तीन तलाक विरोधी कानून बनने के बाद भी तीन तलाक देने का मुद्दा सांतुन नहीं हुआ है एक रिटाइर दरोगा की बेटी को उसके दरोगा दामाद आरिफ खान ने 4-14 सड़क पर तीन तलाक देकर शंबंद विच्छेद करने की घोशना कर दी रुवीना खान पुत्री रिटायर दरोगा मुहंबद इदरीश खान की शादी दरोगा आरिफ खान पुत्र हनीफ खान निवासी मानपुर नगरिया थाना सोरों जलाकास गंज के साथ 12 साल पहले हुई थी साधी के बाद से ही आरिफ खान ने प्रतारित करना सुरू कर दिया था उनका आरोप है कि उनके पती दरोगा आरिफ खान उसे प्रतारित करते थे और इसी को लेकर उनका एक मुकदमा महला थाने में चल रहा था उसी सिलसले में आज वो अपने बच्चों के साथ महला थाने पहुंची तो उन्हें चौकी चौराहे पर देखा कि उनके पती दरोगा आरिफ खान की क्रेटा गाड़ी खड़ी है उन्होंने टीन सैड में ले जाकर अपने पती से बात करना चाही तो पती इसी बीच उसके पि ताके मूँ से तीन तलाग सब्द सुनकर उसके बच्चे रोने लगे और कहा कि पापा ऐसा ना करो लेकिन आरिफ खान नहीं माना और उसने सब के सामने तीन तलाग कहे कर संबंद विच्छेत की घोशना कर दी पती से यह है वो चाल चलन उसका गलत है शुरू से हम रोकते रहें छुडाते रहें अलग-अलग मेलाओं से कभी किसी से चुडा रहें अब उसने शादी कर लिए दूसरी और यही कह रहा है बहुत दिनों से कि हमें रख नहीं तुझे मैंने कहा भी बच्चे हमारे बड़ तुझे मैं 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 ये 2019 में की थी मुझे लेकिन फता नहीं था मुझे बाद में फता चला है कहा के रहने होने हैं चाह करते हैं कौन हस्मेंट ये पीसलपुर क्या ये सब इस्पेक्टर है यूपी प्लिस में आरिफ खान अभी भिशनौर में है भिशनौर के चांदपुर धाने में